Welcome back viewers, आप देख रहे हैं ये देश है हमारा वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम।
मेरा सवाल ये है कि waqf board को लेके पहले भी संशोधन किए जा चुके हैं, लेकिन इस बार जब मोदी सरकार waqf board को लेके संशोधन कर रही है तो आप उसके खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं?
जी।
अमेंडमेंट आना कोई बुरी बात नहीं है। अभी शहजाद ने एक बात कही थी, बहुत अच्छी बात कही कि वक्फ प्रॉपर्टीज वो कुछ गुंडों ने कब्जा किया हुआ है और उसका जो पैसा है वो गरीबों तक नहीं जा रहा। मैं मानता हूं कि कुछ कटमुल्लाओं ने कब्जा किया है, एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन उसमें अगर तरमीम करना है, उसमें अमेंडमेंट करना है और मुसलमानों की भलाई के लिए अमेंडमेंट करना है, तो उसमें कलेक्टर को क्यों इंक्लूड कर रहे हैं आप?
क्यों?
क्यों नहीं, क्यों कर रहे हैं? क्यों? कौन होता है?
बाकी के लिए कलेक्टर,
नहीं, सुन लीजिए, आप
नहीं, पर
हिंदू के लिए कलेक्टर,
सुन लीजिए,
क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं कलेक्टर
जैन बौद्ध सिख के
नहीं अब मैं बता रहा हूं,
इंक्लूड होना चाहिए?
लिए, ईसाई भाई सबके लिए कलेक्टर, इनके
अगर अगर सुन लीजिए, सुन लीजिए,
नहीं, पर अगर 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 इनकी जमीन पे कोई कब्जा होता है तो कलेक्टर ही तो डिसाइड करेगा ना।
इनको कलेक्टर नहीं चाहिए।
नहीं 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 नहीं
अग्रवाल धर्मशाला पे मैं जाके बोलूं मेरे पिताजी ने दान किया हनुमान मंदिर बनाने के लिए, तो मेरा और अग्रवाल जी का धर्म मुकदमा कोर्ट में चलेगा। और सादाब जाके जाके कोई चौहान जाके बोलेगा तो मुकदमा कोर्ट में चलेगा, अगर सादाब जाके बोलेगा तो वक्फ ट्रिब्यूनल में चला जाएगा। ये दिक्कत है।
नहीं, अभी इनको एक खूबसूरती बता दूं, शादाब चौहान जाके बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा। आपने कहा ना चौहान बोलेगा तो अदालत में चलेगा, कलेक्टर के यहाँ चलेगा, शादाब बोलेगा, शादाब चौहान बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा, आप चिंता ना कीजिए। दूसरी बात, टेन सेकंड, वक्फ के इशू पर आपने बहुत अच्छी डायलॉग डिलीवरी की, वहां पूरी दुनिया का एग्जाम्पल दे रहे हैं। आप भारत की बात कीजिए, अगर वाकई में आपको चिंता है कि वक्फ पे गलत संपत्ति है, आप उन पॉइंट्स को रेज करिए कि ये संपत्ति वक्फ की नहीं थी। और मैं चुनौती देता हूं अश्वनी जी आपको, आप नहीं, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप देश के बड़े वकील हैं, मैं आपको चुनौती देता हूं कि वक्फ पे खुली पब्लिक डिबेट की मैं आपको चुनौती देता हूं News18 के कार्यक्रम से।
आपको मजहबी ट्रिब्यूनल क्यों चाहिए?
बस साबित करके दिखाऊंगा कि वक्फ की संपत्तियों पर किस प्रकार से अवैध कब्जा सरकार के लोगों ने भी किया, दूसरे लोगों ने भी किया, और आपकी मंशा भी यही है कि मुसलमानों की संपत्ति पर आप कब्जा करें, आप पीछे छूट गए, आपका हिस्सा नहीं मिला।
अरे संविधान में वक्फ लिखा कहां है, मुझे दिखाओ। संविधान में वक्फ कहां लिखा, दिखाओ दिखाओ, मैं challenge करता हूं।
संविधान में joint joint Hindu family tax rebate का लिखा है, क्यों?
संविधान में वक्फ कहां लिखा हुआ है आप दिखाओ।
आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं, आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं सर, मैं तो कह रहा हूं आर्टि, आर्टि, are, आर्टिकल फोर, आर्टि नहीं लगता नहीं, लगता नहीं, आप बताइए, आप बताइए, joint Hindu family tax rebate
मैं तो कह रहा हूं चैलेंज करो उसको। हमने जैसे वक्फ पर चैलेंज किया, आप चैलेंज करो। अरे आपको लगता है चैलेंज करो ना, हमने चैलेंज किया हुआ है। इस भारत के संविधान में वक्फ कहीं लिखा ही नहीं है। W A Q F,
नहीं, अच्छा एक सेकेंड, एक सेकेंड,
joint, मैं तो चुनौती दे रहा हूं आपको।
W W A Q F नाम का शब्द इस भारत के
आ, आ
अच्छा ए, ए, अच्छा, क्या क्या भारतीय संविधान, एक सेकेंड, क्योंकि बार बार संविधान के दायरे की बात हो रही है, क्या भारतीय संविधान में वक्फ का जिक्र है?
संविधान में है ही नहीं। डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं है ही नहीं है। डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं लिखा है? ये पकड़ लो, दिखाओ मुझे, लो
ए, ए, एक, एक,
अब मैं हाँ बताता हूं, इसमें ही आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक है।
खोलो दिखाओ क्या लिखा है उसमें। वक्फ लिखा हुआ है।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, आर्टिकल 25 से 28 तो जितना भी है उसमें रिलीजन और उनकी, सुन लीजिए, नाम वक्फ हो जाने से
अब बोले दीजिए दस सेकेंड। वक्फ लिखा हुआ कि नहीं लिखा हुआ?
अरे ये जमीन का मामला है, ये रिलीजन का मामला नहीं है, ये जमीन का मामला है।
वर्ड रुक, पूरी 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 बात, पूरी बात नहीं नहीं नहीं, जमीन का नहीं है, दान का है, नहीं दान का मामला है, ये दान की हुई जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है, और आप joint Hindu family tax rebate में बोलिए, joint Hindu family tax rebate एक वर्ड बोल दीजिए ज्वाइंट हिंदू फैमिली काउंसिल।
और जमीन ना ज, तो हाँ बहुत सही, यही मैं चाह रहा था। हाँ अब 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 इन्होंने सही कहा, इन्होंने इन्होंने सही कहा, ये दान का। अरे सुन तो लो, इन्होंने सही, इन्होंने सही कहा, ये वक्फ का मामला नहीं, दान का मामला है। तो दान के लिए संविधान कहता है यूनिफॉर्म चैरिटी कोड होना चाहिए, यूनिफॉर्म इंडाउमेंट
पॉइंट
हाँ ठीक है, ठीक है, से ठीक है, अब ठीक है।
कोड होना चाहिए, सबके लिए एक होना चाहिए, मजहब के आधार पर अलग अलग नहीं होना चाहिए।
अभी आपने बोला, सुन लीजिए, पूरा सुन लीजिए कि ये रिलीजियस चीज में इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, ये हमारी आज़ादी है, धर्म के आधार आज़ादी है हमारी संविधान में। हमारे धर्म के हिसाब से, मुस्लिम धर्म के हिसाब से शरिया कानून लागू होता है, जिसका मतलब कि अगर अमीश चोरी करते हैं तो कानून का सजा अलग है और हमारे लिए सजा अलग है, हमारे हाथ काटने के लिए। वहां पर धार्मिक इंटरफेरेंस करते हुए अमीश और मेरी सजा एक होनी चाहिए, यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड जरूर चाहिए पर यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं चाहिए, और वक्फ के लिए हमारा स्पेशल लॉ हो। ये दोहरे मापदंड लाते कहां से आप?
हाँ मैं बता रहा हूँ अभी, अभी, अभी सुनिए, पूरी बात सुन लो।
ये दोहरे मापदंड लाते इतना ही
अगर मोदी सर कहाँ, बिल्कुल कहाँ है हलाला?
हलाला बंद होना चाहिए,
है ही नहीं हलाला,
मुता बंद होना चाहिए,
चलिए विषय विषय हो रहा है,
हलाला कुछ होता ही नहीं है, हलाला कुछ होता ही नहीं है,
मुता बंद होना चाहिए, मिसियार बंद होना चाहिए,
विषय अलग हो रहा है, लेकिन आखिरी आखिरी दौर है, आखिरी
कुछ होता ही, जो चीज कुछ नहीं होती।
तहर्रुश बंद होना चाहिए।
दौर है, आखिरी दौर है। मृत्युंजय तिवारी, महाराष्ट्र में क्या होने वाला है?
बीजेपी का खेल खत्म महाराष्ट्र में, इसलिए कि बीजेपी का जो डिजाइन है वो महाराष्ट्र में आपस में ही दोनों लड़ रहे हैं, सब एनडीए में जो शामिल दल हैं, और ये जो धर्म के नाम पर ही खेती कर रहे हैं राजनीति की।
क्यों? अच्छा, और इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है?
जी, इंडिया तो जीतेगा, महाराष्ट्र जीतेगा और झारखंड भी जीतेगा।
इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है? अच्छा अच्छा, और अच्छा, एक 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 एक, एक बिल्कुल झारखंड भी जीतेगा। आपकी आपको शुभकामनाएं उसके लिए। मैं प्रश्न प्रश्न पूछ रहा हूं, आपका सीएम कैंडिडेट कौन है महाराष्ट्र में इंडिया अलायंस का?
हमारा सीएम कैंडिडेट, हमारा सीएम कैंडिडेट जो भी होगा इंडिया गठबंधन के सभी दल मिलकर के तय कर लेंगे,
उद्धव ठाकरे? नहीं, पर उद्धव
तय कर लेंगे।
वहां कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है।
ठाकरे ने खुद ही तय कर लिया कि वो कैंडिडेट है।
लेकिन
नहीं नहीं, देखिए, चुनाव में जो भी जीते हारे, लेकिन एक जो बुरी बात हो रही है उस मुल्क के अंदर, जो बहराइच में आप सबने देखा किस तरीके से धार्मिक जुलूसों को लेकर के दो समुदाय आपस में भिड़ रहे हैं, फिर वो उतरौला, बलरामपुर, श्रावस्ती, हर जगह पे यात्राएं निकल रही हैं, गिरिराज सिंह भी कूद पड़े।
बताइए विवेक जी,
तो
जिन्होंने गोली मारी उनको फांसी होनी चाहिए कि नहीं?
जिन्होंने उस बच्चे को उकसा करके छत पे चढ़ाया उनको गोली मारो।
और जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन लोग थे?
उनको गोली क्यों
जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन यात्रा चला रहे थे?
मारो?
उस छोटे से बच्चे को भड़का करके, एक्साइट करके, इंस्टिगेट करके किसी के घर में
जिन्होंने गोली मारा उनको फांसी नहीं होनी चाहिए।
ये क्या बोले जा रहे हैं?
घुसा देना, ये यही चीज होती है ना।
एक सेकंड, एक एक बात।
ठीक है, ठीक है, ओके। शहजाद, आखिरी दौर है, आखिरी राउंड है।
वैसे मैं, मैं मैं हाँ दस सेकंड में मैं व्यक्तिगत रूप से विवेक जी मेरे अच्छे मित्र हैं, ये मैं बता दूं आपको, मैं बहुत सम्मान करता हूं क्योंकि ये असलियत में उदारवादी प्रोग्रेसिव है, जिसको बोलते हैं लिबरल प्रोग्रेसिव। लिबरल प्रोग्रेसिव वो कहता है कि चाहे आप जितना भी किसी को उकसाओ, reaction should not be violence. आज यहां पर क्या बोले, डीजे म्यूजिक बजा दिया, मस्जिद के सामने यात्रा निकल गई, तो उसका मतलब गोली, गुस्ताखे मस्जिद की एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे डीजे का एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे हरा झंडा हटाने का एक ही सजा गोली से हटा दो।
अरे बाबा, वो सिर्फ बोलने का एक तरीका था।
और महाराष्ट्र का सवाल क्योंकि आपने पूछा है, ये होने वाला है जलेबी बाई, जलेबी आई,
क्या है ये मृत्युंजय जी, बगल में क्या है ये?
टैबलेट रख के बोलिए।
अब जलेबी से तो समझ गए होंगे, हरियाणा में यही बोलते थे, हरियाणा में चिल्ला चिल्ला के।
जिलेबी इनको खिलाएँगे, इनको जिलेबी खिलाएँगे, आपको जिलेबी खिलाएँगे।
अच्छा इनके दामाद जी हरियाणा में हार गए, दामाद जी हरियाणा में हार गए,
चलिए अभी आप दोनों से निवेदन
नहीं नहीं, इनको
आरजेडी के
है, हमारे
इनको पानी
दामाद हरियाणा में
यहाँ युवा मित्रों को
फल के
हार गए।
जलेबी खिलाइए, इन्हें भी जलेबी खिलाइए, खुद भी जलेबी खाइए, जनता की जलेबी मत बनाइए।
साथ जिलेबी।
यही आपको सीखना चाहिए और यही आगे सिखाना चाहिए। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, आज के इस एडिशन में इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका धन्यवाद मेरे युवा मित्रों का। Thank you so much, नमस्कार।